आप सभी का स्वागत रवी जोन फार्मिंग लीडर में मैं रवी त्यागी आपका होश्ट एंड दोस्त मेरे सभी बुजूर्ग और किसान सातियों को मेरा राम राम तो किसान सातियों आज हम जानेंगे कि हमारी बक्रियों में जो पेचिस होता है उसके बारे में और करेंगे उनका घरेलू इलाज तो चलिए शुरू करते हैं किसान भाईयों हमारे चैनल को सस्क्राइब परें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं तो किसान सातियों हमारे बकरा या बकरी में जब पेचिस हो जाती है तो बड़ी दिक्कत होती है खाया पिया कुछ सईसे हजम नहीं होता और उनका जो सरीर है बिलकुल वो कमझोर होता चला जाता है तो अब हम जानेंगे के उसकी लक्षण क्या क्या है बकरा बकरी को दस्त हो जाना अपच हो जाना कोई चीज पच्छ नहीं रही है और ऐसे ही वो जो है बाहर निकल रही है यानि कि लूज मोसन भी कहते हैं वो इसका खाया पिया सही से हजम ना होके वो जो है दस्तों के द्वारा या लूज मोसन के द्वारा बाहर हो जाता है तो समझें कि इसे पेचिस हो गई है और पेचिस के यही लक्षन होते हैं जो हमें साफ साफ दिखाई दे जाते हैं बार बार जगे जगे जो है दस्त करने या एकदम पतला पानी टाइप फैंक देना तो ये सब चीज देखने के बाद अब हम जानेंगे कि हम उसका घरेलू उपचार कैसे करें और क्या-क्या चीज हमें चाहिए हमें चाहिए सत्तू, गुड़, सत्तू हमें चाहिए कम से कम 20 ग्राम और गुड़ चाहिए 10 ग्राम ये जो चने और जोंका सत्तू होता है वो सत्तू होना चाहिए सत्तू को हम गुड में मिलाके अपने पसू को खिलाएं तो उससे भी जो है पेचिस में बहुत जादे फायदा होता है ये हमें दिन में दो से तीन बार खिलाने हैं जल्दी से जल्दी जिससे के हमारे पसु के जो पेचिस है यानि कि दस्त हैं वो खतम हो जाए दूसरा हम पेचिस में यह जो लॉंग होती है इसे भून के भूनने का मतलब ऐसा है कि लॉंग को हम अपने गरम तवे के उपर डालते हैं और ऐसे चलाते हैं उसे चलाने से ही वो लौंग भुन जाती है तो पसू के साइज और वेट के हिसाब से देखकर हम दो से तीन भुनी हुई लौंग भी अपने पसू को खिला सकते हैं अगर उपर वाले की इच्छा हुई और तकदीर ने साथ दिया तो हमारे पसू के जो लूज मोशन है पेचिस है दस्त है वो पूरी तरह ठीक हो जाएंगे साथियों आपने ये पेचिस वाली वीडियो देखी अगर ये फार्मूला ये नुक्सा आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करें और घंटी के बटन को जबड़ दबाएं ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मैं रवी त्यागी रवी जौन फार्मिंग लीडर से